Hey everyone, let's start with the new topic hide project. In this हमारे पास एक डाटा गिवन है और हम चाहते हैं कि हमारी एक ही सेल के अंदर दो ऑप्शन गिवन हो, hide और अनहाइड, जिससे hide करे तो उतना पोर्शन hide हो जाए और अनहाइड करे तो उतना पोर्शन वापसी आ जाए। तो इसके लिए हमारे को पहले डाटा पे जाना पड़ेगा, then go to data validation और यहाँ से आपको लिस्ट चूज कर लेनी है और आपको लिस्ट बनानी है hide और अनहाइड की। Then आप यहाँ देख सकते हैं कि यहाँ पे दो ऑप्शन गिवन है, hide और अनहाइड का। Then आपको उतना पोर्शन सेलेक्ट कर लेना है जो आपको hide करना है। लेट से मैंने दो कॉलम सेलेक्ट कर लिए। Then आपको होम पे जाना है, then आपको कंडीशनल फॉर्मेटिंग पे जाना है, then आपको सेलेक्ट न्यू रूल करना है, then आपको यहाँ लास्ट वाला ऑप्शन क्लिक करना है, यूजर फॉर्मूला वाला। Then यहाँ आपको इक्वल्स टू और आपको सेलेक्ट कर लेना है ये hide वाला cell, then equals to inverted comma begins और यहाँ पे आपको टाइप करना hide inverted comma close. Then आपको यहाँ पे फॉर्मेट पे जाना है, then go to custom और यहाँ आपको तीन सेमी कॉलम लिखने हैं, one two three, then okay. आप यहाँ देख सकते हैं कि hide है तो उतना पोर्शन hide हो गया और अगर मैं यहाँ पे अनहाइड क्लिक करती हूँ तो उतना पोर्शन वापसी आ जाता है।